हेलो बच्चो, मैं आज की वीडियो लेकर आ गई हूँ और आज की वीडियो एक सेर की कहानी है चलिए तो हम सेर की कहानी सुनने के लिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं उससे पहले बच्चो, अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो लाइक कर दीजे और सबस्क्राइब कर लीजेगा हमारी चैनल को चलिए बच्चो, आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ एक जंगल में एक बहादूर सेर रहता था, जिसका नाम सिहासन था सिहासन जंगल का राजा था, और सभी जानवर उसकी पहादूर की कहाने से प्रेडित होते थे एक दिन जंगल में एक भेटकर सेर आया, जिसका नाम खंडहर था खंडहर ने जंगल के सभी जानवरों को धमका कर कहा हाँ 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 है यहाँ का सबसी बड़ा और सब्सक्ति साली से हुँ और आप में इस जंगल का राजा बनूँगा फिर क्या था बच्चों? सिहासन ने जैसे सुना और उसने तकाल लिन्ने कर लिया वह खंडहर को जंगल से बाहर भगाएगा एक बड़े समर्थ वानर सेना के साथ सिहासन ने खंडहर के खिलाब वार की योजना बनाए जंगल का दिन आया और खंडहर ने उतसाहित होकर आक्रमन किया सिहासन ने अपने सेना के साथ बड़े आत्मविश्वाष के साथ उत्तरदाता भूमिका निभाएगा जंग बहुत तीजी से बढ़ी और सिहासर ने खंधर को मार गिराया खंधर ने अपने दूरबलता को समझ कर माफी मांगी और जंगल में सांती बनी रही सिहासर ने सब को यह सिखाया कि सक्ती का सही उप्योग करना ही सची बहादरी है और उसने जंगल को सद्गुन सुरक्षिर बनाय रखने का आदान प्रदान किया इसके बाद सिहासर ने जंगल के सभी जानवरों को एक साथ रहने का आदान प्रदान करना सिखाया और उनके बीज में बन्वर को बढ़ा जंगल फिर से खुश हाल और सांत हो गया कि दीखा बच्चो कितने मज़धार कहानी थी न इस कहानी से हमें क्या सिख्षा मिलते बच्चो यह कहानी बच्चो को यह सिखाती है कि सची बहादरी में सकती का सहीं इस्तिमाल करना चाहिए है न और हमेशा सच्चाए और निया एके पत पर चलना चाहिए ठीक है बचो अभी के लिए ये स्टोरी हो गई मिलते हैं अगली स्टोरी में अभी के लिए ठेंक यू बाई बाई